हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study gk trick में। दोस्तों, हम जो आजकल ये कोरोना वायरस चल रहा है, कोरोना वायरस के चलते पूरे वर्ल्ड की आर्थिक स्थिति बहुत चरमरा गई है। ठीक है दोस्तों, जिसके कारण हर देश में नए नए कदम उठाए जा रहे हैं। दोस्तों, इसी को देखते हुए भारत ने भी एक कदम उठाया है, जिसमें भारत ने 22 मार्च को janta curfew घोषित किया है। ठीक है दोस्तों, और ये janta curfew kya hai इसके बारे में आज हम आपको इस वीडियो में विस्तार से बताने वाले हैं, तो पूरी वीडियो के साथ हमारे साथ बने रहें। आप इससे रिलेटिव सभी क्वेश्चन आप जान पाएंगे जो कि आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। और ये आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि दोस्तों कि janta curfew क्यों ज़रूरी है, कर्फ्यू और janta curfew में क्या समानता है, पहली बार janta curfew कहाँ इस्तेमाल हुआ, इस तरह के हम हर क्वेश्चन यहाँ पर कवर करने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं दोस्तों janta curfew होता क्या है। तो दोस्तों, janta curfew एक ऐसी स्थिति है जिसमें लोग अपने घरों तक सीमित रहते हैं और बहुत ही ज़रूरी काम होने पर ही परिवार में से कोई एक या दो लोग बाहर निकलते हैं। यही वजह है कि प्रधानमंत्री मोदी ने लोगों से अपील की है कि janta curfew के दौरान घर से तभी निकला जाए जब काम बेहद ज़रूरी हो। इन ज़रूरी कामों में सिर्फ अस्पताल जाना, काम पर जाना जैसे काम शामिल हो सकते हैं। बीते गुरुवार को प्रधानमंत्री narendra modi ने लोगों से रविवार 22 मार्च को janta curfew का पालन करने की अपील करते हुए सुबह 7 बजे से रात 9 बजे तक अपने घरों में रहने की सलाह दी है। तो दोस्तों, janta curfew में यह है। नेक्स्ट एक है दोस्तों, janta curfew क्यों ज़रूरी है? तो देश और दुनिया में कोरोना वायरस का खतरा लगातार बढ़ता जा रहा है। कोरोना से लड़ने के लिए अभी तक वैक्सीन की खोज नहीं हुई है। जानकारों का कहना है कि बीमारी से बचने का एक ही तरीका है, जितना हो अपने घर में रहें ताकि कोरोना से संक्रमित लोगों के संपर्क में आकर खुद को संक्रमित होने से बचा सकें। अभी देश में स्थिति नियंत्रण में है। अगर इस चरण में सावधानी बरत ली जाएगी तो इस घातक महामारी से जीता जा सकता है। तो दोस्तों, इसलिए अभी यह दूसरी स्टेज में चल रहा है, अन्यथा स्थिति बहुत गंभीर बन सकती है। तो दोस्तों, प्रधानमंत्री की अपील को ध्यान रखें और यह janta curfew में समर्थन करें। देखिए दोस्तों, कर्फ्यू और janta curfew में क्या फ़र्क है तो देख लेते हैं दोस्तों। कर्फ्यू और janta curfew में एक बड़ा फ़र्क है। janta curfew लोगों का, लोगों के लिए, लोगों की ओर से खुद का लगा कर्फ्यू है। मतलब इसमें जनता स्वेच्छा से अपने ऊपर कर्फ्यू लगा रही है और अपनी इच्छा से अंदर रह रही है। ठीक है दोस्तों, यह एक तरह का अनुरोध है, लोगों को अपनी इच्छा से खुद घरों तक सीमित रहना है और अगर वे बाहर निकलते हैं तो इस पर कोई एक्शन नहीं होगा। आम कर्फ्यू में अनुरोध की गुंजाइश नहीं होती। दोस्तों, नॉर्मल कर्फ्यू में यह प्रशासन की तरफ से लगाया जाता है। प्रशासन की ओर से लगाए गए कर्फ्यू की स्थिति में नियम तोड़ने पर कार्रवाई की जाती है। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों आप यह सब हमारे चैनल study gk trick में देख रहे हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन्स को दबा लीजिए ताकि आने वाले हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। और दोस्तों, वीडियो को लाइक और शेयर भी करें दोस्तों, ताकि सबको यह सीखने को मिले।
अब देख लेते हैं दोस्तों कर्फ्यू और janta curfew में क्या समानता है। अभी हमने देखा था अंतर क्या है, अब समानता देख लेते हैं दोस्तों। दोनों कर्फ्यू में एक बड़ी समानता यह है कि दोनों तरह के कर्फ्यू में जनता को अपने घरों तक सीमित रहना होता है। ठीक है दोस्तों, अगर कोई बेहद ज़रूरी काम हो तो ही घर से बाहर निकलने की सलाह दी जाती है। और दोस्तों देख लेते हैं जी क्या janta curfew और सिटी लॉकडाउन में फ़र्क है। तो दोस्तों सिटी लॉकडाउन और आम कर्फ्यू में काफ़ी समानता है। ये दोनों कर्फ्यू प्रशासन की तरफ से लगाए जाते हैं, लेकिन janta curfew इन दोनों से अलग है। janta curfew में लोगों को स्वतः ही अपने आप को घरों तक सीमित रखना होता है, उन पर प्रशासन का कोई दबाव नहीं होता। ठीक है दोस्तों, तो ये दोनों में फ़र्क है। और दोस्तों पहली बार janta curfew का इस्तेमाल कब हुआ था तो इसके बारे में बता दें दोस्तों, तो साल 1950 में इंदुलाल याग्निक ने janta curfew की शुरुआत की थी। इंदुलाल याग्निक महा गुजरात आंदोलन के बड़े नेता थे। वह अलग गुजरात राज्य की मांग को लेकर जोरदार आंदोलन के सूत्रधार थे। उस वक्त केंद्र और तत्कालीन बम्बई सरकार ने आंदोलन को दबाने की काफ़ी कोशिश की, लेकिन इंदुलाल ने अपनी लोकप्रियता के बल पर अहमदाबाद में janta curfew लगवा दिया था। तो दोस्तों वह इतने फेमस थे। उस समय अहमदाबाद में प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और बम्बई के मुख्यमंत्री मोरारजी देसाई की रैलियां थी। सभाओं में जाने के लिए janta curfew लगे होने के कारण जनता अपने घरों से बाहर नहीं निकली और कुछ इस तरह गुजरात के अलग राज्य की मांग मान ली गई थी। तो दोस्तों देखा आपने, ये अगर सारा देश एक साथ इकट्ठा हो जाए तो बहुत कुछ हो सकता है दोस्तों, एकता में ही शक्ति है। ठीक है दोस्तों, आप यह सब हमारे ऑफिशियल चैनल पर देख रहे हैं दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर भी करें, क्योंकि हमने आपको यहाँ पर काफ़ी क्वेश्चनों के जवाब दिए हैं। janta curfew क्या है, janta curfew क्यों ज़रूरी है, कर्फ्यू और janta curfew में क्या समानता है, पहली बार janta curfew का इस्तेमाल कहाँ किया गया। और दोस्तों एक है janta curfew के दिन खास अपील क्या है आपसे, प्रधानमंत्री मोदी जी की अपील है दोस्तों। देश में बड़ी संख्या में डॉक्टर और कुछ लोग कोरोना के खतरे से लड़ रहे हैं। जो स्वास्थ्य कर्मचारी मरीजों की सेवा कर रहे हैं उनके लिए कोरोना किसी खतरे से कम नहीं है। ऐसे लोगों को प्रोत्साहित करने के लिए प्रधानमंत्री narendra modi ने अपील की कि अपने घरों के दरवाजे, खिड़कियों और बालकनी में खड़े होकर मानवता की सेवा कर रहे लोगों का आभार व्यक्त करें और 5 बजे शाम को 22 मार्च को तालियां बजाकर उनका अभिवादन करें। तालियां, थालियां और शंख वगैरह बजाकर अभिवादन करें। तो दोस्तों आपने आज janta curfew के बारे में पूरी जानकारी हमारी इस वीडियो में ली। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।